Class four lesson three reproduction in animal. इस चैप्टर में हमने Reproduction के बारे में देख लिया, ठीक है। एनिमल को दो ग्रुप में डिवाइड किया गया था। पहला ग्रुप था जिसमें एनिमल्स क्या करते थे, अपने ऑफ स्प्रिंग संतान को जन्म देते थे, उसके बारे में हम देख चुके थे। और दूसरा ग्रुप क्या है, ऐसे जानवरों के बारे में जो क्या करते हैं, अंडे देते हैं, ठीक है, जय डैट ले एग, ठीक है, उसके बारे में आज हम देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। एनिमल डैट ले एग यानी जानवर जो अंडे देते हैं। The egg laying animals include bird, amphibians, aquatic animal, insect and reptiles. अंडे देने वाले जानवर में आ जाएँगे birds, amphibians, aquatic animal, insects और रेप्टाइल्स। ये सभी क्या हैं, अंडे देने वाले जानवर हैं, ठीक। यानी कि बर्ड मतलब पक्षी, एम्फीबियंस ऐसे जानवर होते हैं जो पानी में भी रहते हैं और लैंड में भी रहते हैं। एक्वेटिक एनिमल मतलब पानी में रहने वाले जानवर, इंसेक्ट मतलब कीड़े मकोड़े और रेप्टाइल मतलब हो गया रेंग के चलने वाले जानवर, ठीक है। ये सभी अंडे देते हैं। These animal lay egg and keep them in warm place. ये जानवर क्या करते हैं, अंडे देते हैं और उनको गर्म जगह पर रख देते हैं, ठीक है, या फिर उनको गर्म करने के लिए उसी के ऊपर बैठ जाते हैं, ठीक, जिससे उस अंडे को गर्मी मिले। The egg hatch after maturing and the babies come out of them. देखिए क्या होता है, जब वो एग मैच्योर हो जाता है, गर्म हो जाता है, तो क्या होता है, उसके बाद उसमें से उनके बच्चे बाहर निकल आते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये बर्ड है, ये फिश है, ये टर्टल है, ये बी है, ये फ्रॉग है, ये सभी क्या हैं, ये सभी ऐसे एनिमल हैं जो कि एग देते हैं, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चर ऑफ एग, यानी एग की संरचना कैसी होती है, एग कैसा दिखता है। इसे हम पॉइंट वाइज देखेंगे। सबसे पहला पॉइंट क्या दिया है, the outermost part of an egg is called egg shell, यानी अंडे का जो बाहरी भाग होता है उसे एग सेल कहते हैं, ठीक है। It protects the young one developing inside, और ये क्या करता है, जो भी बच्चे इसके अंदर पल रहे होते हैं, ठीक है, उन्हें प्रोटेक्ट करता है, उन्हें डेवलप करने के लिए उन्हें प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। सेकेंड पॉइंट देखिए, the middle part consist of yolk. Middle part क्या होता है, यॉक होता है, ठीक। It is yellow in colour, ये येलो कलर का होता है, and rich in fat and protein, vitamin and mineral, और इसमें बहुत पर्याप्त मात्रा में, ठीक है, पर्याप्त मात्रा में इसमें फैट पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, विटामिन पाया जाता है, मिनरल पाया जाता है, यानी इसमें पर्याप्त मात्रा में न्यूट्रिशन पाया जाता है। The yolk provide nutrition to the developing embryo. तो जो भी इसमें बच्चा पल रहा होता है, ठीक है, जो भी इसमें पक्षियों का जो भी बेबी पल रहा होता है, उनको ये क्या करता है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। कौन, यॉक करता है, ठीक है। थर्ड देखिए, inside the yolk lies an embryo. Yolk के अंदर क्या पाया जाता है, एम्ब्रियो पाया जाता है, यानी वही जो बेबी होता है वही पाया जाता है। Which later develops into chick, ठीक है, उसके बाद वो धीरे धीरे किस में बदल जाता है, चिक में बदल जाता है, ठीक है।
अगला देखिए, a white jelly like substance is called albumen. एक वाइट जेली की तरह सबस्टेंस होता है जो यहाँ चारों ओर पाया जाता है, इसे एल्ब्यूमेन कहते हैं, ठीक है। ये यॉक के चारों ओर पाया जाता है, ठीक है। It is rich in protein, इसमें प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है, यानी एल्बो एल ये एल्ब्यूमेन में प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है। And protect yolk and the embryo, और ये साथ साथ इस यॉक को भी और इसमें जो भी एम्ब्रियो होता है, जो भी बेबी पल रहा होता है, उसको भी प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपने स्ट्रक्चर ऑफ एग देख लिया और देखा कौन-कौन से ऐसे जानवर हैं जो एग देते हैं। इसके बाद टॉपिक आएगा बर्ड। बर्ड मतलब क्या होता है? पक्षी, ठीक। देखेंगे कि पक्षी किस तरीके से उनका लाइफ साइकिल होता है, ठीक है, किस तरीके से उनका Reproduction होता है, जिसे हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.